देश में कुछ चले या ना चले, यूट्यूब चलना चाहिए। अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोट करने के लिए आपको हर तरह की कोशिश भी करनी चाहिए और यही कोशिश देश के प्रधानमंत्री भी कर रहे हैं। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब देश में एक यूट्यूबर की तरह काम कर रहे हैं। वो एक यूट्यूबर बन गए हैं, अपने चैनल को प्रमोट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि वहां आपको नए-नए वीडियो देखने को मिलेंगे, नई-नई जानकारी मिलेगी। प्रधानमंत्री दरअसल यूट्यूब के जरिए अपना प्रचार, अपनी बातों का प्रचार, अपनी सरकार का प्रचार करेंगे। इन सब के बीच सवाल ये उठ रहा है कि प्रधानमंत्री की आवाज को क्या गोदी मीडिया, गोदी चैनल, गोदी अखबार पहुंचा नहीं पा रहे हैं, इसलिए प्रधानमंत्री को अब खुद आगे बढ़कर अपने यूट्यूब चैनल को लॉन्च करना पड़ा है और कहना पड़ा है कि अब मैं यहीं मिलूंगा, यही मेरा पता है, यहीं से आपको सारी जानकारी मिलेगी। इस सब के बीच यूट्यूब चैनल की वाहवाही हो रही है, बताया जा रहा है कि कितने सब्सक्राइबर हैं, कहां-कहां तक आवाज पहुंच रही है, लेकिन क्या यह आवाज मणिपुर तक भी पहुंच रही है? क्योंकि वहां तो हालात ऐसे हैं कि इंटरनेट को भी बंद कर दिया गया है। bolta hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। प्रधानमंत्री ने अपील कर दी और कह दिया कि सीधे-सीधे मेरे चैनल पे आइए, मुझसे बात कीजिए। सरकार के बारे में पता करना है तो किसी गोदी चैनल को, गोदी मीडिया को नहीं देखिए, प्रधानमंत्री के चैनल को देखिए। साफ है कि गोदी मीडिया की 9 साल की तपस्या का फल यह मिला कि पीएम ने अपना ही चैनल बना डाला। वैसे देश के लोगों से अपील की प्रधानमंत्री ने कि मेरे चैनल से जुड़ें, तो क्या इस अपील में मणिपुर भी शामिल है जहां इंटरनेट बंद है? पीएम मोदी ने यूट्यूबर्स वाली अपील कर दी। उन्होंने लोगों से अपने चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने के लिए कह दिया। जब तक इस खबर के लिए जानकारी जुटाई गई तब तक पीएम मोदी के चैनल को 17 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर मिल चुके थे, लगभग 18 मिलियन के आसपास। पीएम मोदी ने कहा कि मैं आपके बीच ही हूं, 15 साल से एक यूट्यूब चैनल के जरिए देश से जुड़ा हूं और मेरे पास भी अच्छी खासी संख्या में सब्सक्राइबर हैं। एक यूट्यूबर के तौर पर आज आपके बीच आकर मुझे बेहद खुशी हो रही है। खास बात यह है कि चर्चा के अंत में प्रधानमंत्री ने बिल्कुल वैसी ही अपील कर दी जैसे और यूट्यूबर करते हैं कि अपडेट मिलेंगे, आपको नए-नए वीडियो मिलेंगे, बेल आइकन जरूर बताइए, दबाइएगा। इस वीडियो के सामने आने के बाद एक्टर हैं Prakash Raj, उन्होंने पूछ लिया कि मणिपुर में इंटरनेट नहीं है, कैसे सब्सक्राइब करें प्रधानमंत्री जी? वरि-, वरिष्ठ पत्रकार हैं Ravish Kumar, उन्होंने लिखा कि गोदी मीडिया के बाद भी पीएम मोदी को यूट्यूब चैनल के लिए अपील करनी पड़ रही है। मणिपुर पर प्रधानमंत्री मोदी क्या सब्सक्राइब करते हैं, देश को पता ही नहीं है, लेकिन वो अपना यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने के लिए देश से अपील कर रहे हैं, क्योंकि मणिपुर की खबरें गोदी मीडिया पे कम, यूट्यूब चैनल्स पे ज्यादा मिल रही हैं। लेकिन प्रधानमंत्री यूट्यूबर होने के बाद भी मणिपुर के बारे में हाल कैसे ले रहे हैं, ये नहीं पता चल रहा। गोदी मीडिया के बाद भी प्रधानमंत्री को यूट्यूब चैनल के लिए अपील करनी पड़ रही है, तब तो गोदी सेठों को अपनी दुकान बंद करनी चाहिए, ये Ravish Kumar का बयान आया। Ravish Kumar ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री को चाहिए कि वो ईडी से जांच कराएं कि खाली बैठे गोदी सेठों ने उनके चैनल को सब्सक्राइब किया है या नहीं किया है, और लगे हाथों अडानी से संबंधित रिपोर्ट की भी जांच हो जाएगी। एक दिन भारत के 100 स्मार्ट सिटी भी अब बोस्टन और ब्राउन की तरह बन जाएंगे। ये तभी होगा जब सारे के सारे मंत्री प्रधानमंत्री के यूट्यूब चैनल को देखते रहेंगे, सब्सक्राइब करते रहेंगे और हार्ड वर्क करते रहेंगे। ये Ravish Kumar की प्रतिक्रिया सामने आई। ऐसे में सवाल यह भी है कि क्या अपने वाकई प्रधानमंत्री मोदी को एक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने के लिए एक यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर के तौर पर आपने वोट दिया था? आपने सिर्फ प्रधानमंत्री को इसलिए वोट दिया था कि वो एक यूट्यूब चैनल बनाएंगे और वहां पर आके वीडियो डालेंगे, बेरोजगारी, गरीबी, भुखमरी दूर करने के लिए आपने वोट नहीं दिया था। यूट्यूब पर अपना प्रमोशन करने की जगह पीएम मोदी अगर अपनी बात में मणिपुर के प्रदेश अध्यक्ष, मणिपुर की बीजेपी की प्रदेश अध्यक्ष ए शारदा देवी की बात सुन लेते, उनकी बात का जवाब दे देते तो शायद बेहतर होता। जिन्होंने लिखा कि कल मेरे घर पर अटैक हुआ, मेरी बहन को पत्थर से चोट लगी है, हम सब डरे हुए हैं। सवाल तो यह भी है कि राहुल गांधी के यूट्यूब पर आने के बाद, यूट्यूबर्स को इंटरव्यू देने के बाद क्या प्रधानमंत्री भी अब गोदी मीडिया से यूट्यूब की तरफ जा रहे हैं? और प्रधानमंत्री को टीवी वाली चित्रा, रुबिका, अमन, अमीश, सुधीर, अंजना, अशोक श्रीवास्तव जैसे एंकर्स पर अब भरोसा नहीं रह गया है। लिहाजा यूट्यूब पर आना अब जरूरी नहीं बल्कि मजबूरी बन गया था।